बच्चों को संस्कार बच्चपन से सिखाया जाता है वो उसे जीवन भर याद रखता है और यही संस्कार आगे चलकर उसके सिध्धानतों में तबदिल होते हैं और जब अच्छे संस्कार न मिले तो क्या होता है कोई भी व्यक्ति अपने जन्म से लेकर मृत्यू तक कई लोगों से मिलता है जिसकी गिंती शायद उसे याद भी नहीं होती अलग-अलग व्यक्तियों से अलग-अलग व्यवहार वह अपने जीवन में करता है किन से उसका व्यवहार कैसा होना चाहिए यह संसकार ही उसे बच्पन में सिखाता है भारती सुरक्षा बलके जवानों का एक और पूरा देश सम्मान करता है उनसे मुलाकात होने पर उनका अभिवादन करता है आज सुरक्षा बलके जवानों की वज़ा से ही हमारा देश सुरक्षित है और इस वीडियो में दिख रहा यूवग भी इन्हीं की वजह से सडकों पर अपनी गाड़ी चला रहा है लेकिन इस यूवग को यह नहीं सिखाया गया था कि किसी सुरक्षा बलके जवान से कैसे बात की जाए घटना कहा की है इसका पता तो नहीं चल पाया लेकिन मुह में लगे मास्क बता रहे हैं कि यह गटना कोरोना काल की है वीडियो में यह बत्तमीज यूवग सुरक्षा बलके जवान से बहस कर रहा है और अंग्रेजी में कह रहा है Who is he? इस बत्तमीज यूवग के साथ उसके माता और पिता भी हैं संभौता तीनों कार से कहीं जा रहे थे यह यूवग गंदे तरीके से जवान को उंगली दिखा रहा है और उसके माता पिता यूवग को डाट रहे हैं बजाए इसके यूवग को तो वही उसके माता पिता पीठते तो भी कम होता शायद यही डाट पहले पड़ी होती तो आज सुसंसकारित होता माबाप के समझाने के बावजू दिया बत्तमी जीवग अपनी बत्तमीजी का प्रदर्शन कर रहा है लेकिन अंत में जीवग अंग्रेजी में जवान को गाली दे देता है इसके बाद जवान उसे खीच कर बहार निकालता है इस बीच युवग के माता-पिता जवान से माफी मांगते हैं इस बत्तमी जीवग को कैसा संसकार मिला है या अपने माता-पिता के सामने ही जवान को गंदे इशारे कर रहा है या दुखद और सर्मनाख है यूरो रिपोर्ट, DNX TV, रायपूर. यूरो को भीजिए कार। अरिडियो चर्ड जिए बताय। ऑय बखेए डिनिकाल बखेट हैं यूरा था, अजय पुदाओ! एफ, आम पुदाओ!